अगुड मारिंग दोस्तों एक नहीं दिन एक नहीं ब्लॉक के सुरात हो कि स्कूटी इसले दिखा रहे हैं क्योंकि अभी सिम्लों कहते हैं राउंड वोंड लेकि हैं पड़ापट और वहां के लिए सुबह के बच चुके हैं जल्दा वाई वह बच चुके साथ पचास और हम अब लोग काम के और फैनली अवह लोग को कलोनी की पूरी की पूरी रोड बन रही हैं मस के विएन को दो दिन कहले जो चोट लगा था और इसका फिर हमको इसका हाथ नहीं उठ रहा है तो हम लोगों को आना पड़ा है यहां पर इसका एक्सरे कराने हैं चलो तो आगे हम ल लोग तो यहां एसे कि रहा है तो इसका राइट शोल्डर आपको देख सकते जोड़ा से रूब हो गया है जारें लेने पर देखते हैं इसार पो वेज कर एक्सरे हो गया विए ने एक्सरे हो गया कुछ आया नहीं अच्छा है इस सॉफ टिश्यू इंफ्लमेशन में ते इ जाएगा तो ठीक हो जाएगा ठीक है चलो चला जाए लिफ्ट से चलोगे आओ चलो बैट जा फिर लिफ्ट तो नीचे गई लग रहा है आओ यहां पर वियान को दिखा था मिताब सरका का कट आउट तो वियान बोला बराइक फोटो कीच दो मतलब सोचो यारी बच्चा ज इसको ब्रेस बहनने पढ़ेंगे विचारा यार निकत होगा हमारी एक्टी हो यहां पर प्री तब होगा और हमारी स्कूटी खोल दिये भाईया यहां पर नहीं पता नहीं क्या के दिक्कत हो गया इसमें अ देखे क्या होता है यह देखें गाइस मेरी 11 साल पुरानी देखें अबरेस दे रही है 28.2 और यह ना वह वाला नहीं है कि जो ऐसे होता है दोसों बंदा करें जो और यह तो 21.2 बढ़ते जा रहा है यह वह है जो चेंज होते रहते हैं अभी चड़ाई आगे तो चेंज हो गया लेकिन जो कंटीनेस अबरेस देरी है मेरी गाड़ी व बहुत अच्छी होती थी इसका चाधर भी अच्छा है इसका बॉड़ी बिल्ट प्वालिटी बहुत अच्छी है गाड़े की स्टेप्रेटी अच्छी है और डीजल में अगर आपको 24-25 बिल जाए तो समझ दो यार और मेरा पता है आप लोको मतला को डेली की मेरी रुनिं तो हो जाती है अब बुड़िया यार विचारी अपनी क्या काई इसको आपको यह जो बैक की तरह जो पहना है ना इसको लाइविकल सपोर्ट क्लिए वहार ने सोता वो लगाए कैसा लगा अबू दर्द हो रहा है भी अच्छा और उनको एक्से क्राने बहुत एक्साटेटर था लेकिन बिचारे के एक्सरे में फ्लैक्चर आ गया हमारा क्यूटी वेवी अभी राइट है उट रहा है कि नहीं बेटा लेफ्ट है यह तो राइट नहीं नहीं इसको देखिए राइट है नहीं पारा कहां लेट बच्चा ठीक रहते हैं तभी ब्लॉक बनाने का अच्छा लगता है अब यह वसे तो खेल कुद रहा है लेकिन वही है कि कभी-कभी हाथ लग जा रहा है तो इसको तकलीफ हो जारी कल रात पे तो यह अपने आपी दिन में दो-तीन बार उटके रात में उटके विचा रहा था क्यूटी यह देखो यह हमारे कॉलोनी में लगया पूरा का पूरा जाम मतलब रोड बना लेकिन लोगों को तरह चुल है ना कि इधर से आ गया है पूरा भूम अब यह देखो यह हमारा पूरा रोड तूटा यहां पर तोचे ते आकि स्कूटी निकाल देंगा लं जेसी भी यह सब कुछ लगी है लेकिन लोगों को देखो बताए करते इस ब्लॉक को यहीं पेंड भियां को देखिये लाम के सामने खड़ा होके पता निक्या कर रहे है टाइम पर रहा है इक गंटे से बोल रहे हैं उसको वह सोजा आज़्या टाइम हो गया रात का 11 लिए बतमाश को मस्ति करने थे फुरसती नहीं है माज चलो बाबू सोते हैं तो्यार करते हैं फ़र भाई साथ ब्लॉग को यहीं बैंड और मिलते हैं एक नए ब्लॉग में तब देके लिए जल्डी को सब लोग बेट कर रहा है तो भाई करते हैं फिर अब सलक्लिट अटी